चलिए बनाते हैं बिना कुकर, बिना ओवन और बिना तंदूर का यूज़ किए हुए घर पर ही बिल्कुल ही इजी तरीके से ब्रेड का ऐसा चटपटा और मज़ेदार और टेस्टी सा नाश्ता। तो दोस्तों, हम सभी के घरों में ब्रेड आते हैं तो इस रेसिपी के लिए आप कोई भी ब्रेड यूज़ कर सकते हैं, वाइट या ब्राउन, जो भी आपके घर में यूज़ किया जाता है। साथ में हम इसमें इस रेसिपी के लिए यूज़ करेंगे सूजी। तो सूजी हम सभी के घर में मोस्टली मिल ही जाती है, हलवे के लिए किसी चीज़ के लिए हम यूज़ करते ही हैं। तो सूजी को आप देख लीजिए, महीन सूजी तो बहुत अच्छी बात है, अच्छे से उसे चाल लीजिएगा। एक कप आप सूजी ले लीजिए इस रेसिपी के लिए। साथ में हम इसमें ऐड करेंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक। उसके बाद हमने जिससे सूजी नापी थी ना, उसी से हम उतना ही दही नाप कर डालेंगे। तो जिससे भी आप सूजी नापिएगा उतना ही दही उसमें आप ऐड कीजिएगा। अब इसे कुछ चटपटा और मज़ेदार बनाने के लिए, कलरफुल बनाने के लिए हम इसमें डालेंगे वन मीडियम साइज़ का टमाटर और वन मीडियम साइज़ का ही चॉप किया हुआ प्याज। और तीखी मिर्च के लिए हम डालेंगे चार से पाँच हरी मिर्च। अगर तीखा आपको ज़्यादा पसंद है तो आप और भी हरी मिर्च यूज़ कर सकते हैं। सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लीजिए। देखिए कितने कलरफुल लग रहे हैं ये देखने में। आप चाहें तो इसमें धनिया की पत्ती भी डाल सकते हैं, वो भी अच्छी लगेगी इसमें खाने के लिए। तो फ्रेंड्स, इसे फाइव मिनट्स के लिए आप रेस्ट करने के लिए रख दीजिएगा। उसके बाद ही इसे आप ब्रेड में स्प्रेड कीजिएगा। तो फाइव मिनट्स मैंने इसे रख दिया था। अब इसे हम जो हमने पेस्ट ये रेडी किया है ना, इसे हम ब्रेड पर इस तरह से स्प्रेड करेंगे। तो जितनी ज़्यादा क्वांटिटी में आप ले सकते हैं उतनी ज़्यादा क्वांटिटी में आप लीजिए, ताकि खाने में बहुत ही मज़ेदार और टेस्टी सा लगे। तो अच्छे से सारे ब्रेड को ऊपर से बढ़िया से कवर कर दीजिए, बिल्कुल भी ब्रेड दिखे नहीं। तो इस पेस्ट को हम इस तरह से लगाएंगे। तो देखिए कितने बढ़िया से ये स्प्रेड हो गए हैं। दूसरा भी हम इसी तरह से लगा लेते हैं। बिना कुकर का, बिना ओवन और बिना तंदूर का देखिए यूज़ किए हुए हम इस रेसिपी को बढ़िया से घर पे फाइव मिनट्स में रेडी कर सकते हैं और खाने में बहुत ही यमी और टेस्टी सी भी लगती है। अगर आपको हल्की फुल्की भूख की क्रेविंग हो रही है ना फ्रेंड्स, तो आप डेफिनेटली इस रेसिपी को ट्राई कर सकती हैं। अब पैन को बढ़िया सा हीट कर ले, ऑयल को अच्छा सा ग्रीस कर दें उस पर। उसके बाद हम इस ब्रेड को उस पर टोस्ट करने के लिए डाल देंगे। तो इस तरह हम इसे रखेंगे, अच्छे से हम इसे सेकेंगे। फ्लेम लो ही रखिएगा वरना ये जल जाएगी। तो बहुत ही यमी रेसिपी है, तब बिल्कुल ही आसानी और इजी से क्विक बन जाती है, इंस्टेंट बन जाती है। टिफ़िन रेसिपी आप बच्चों को भी दे सकते हैं, आप इसे ब्रेकफास्ट में भी यूज़ कर सकते हैं। अगर आपके यहाँ सडनली कोई गेस्ट भी आ जाता है ना फ्रेंड्स, तो आप इसे इंस्टेंटली बनाकर रेडी कर सकते हैं। आपके गेस्ट बहुत खुश होंगे इसे खाकर। तो जल्दीबाजी में आप इस तरह का ये ब्रेड की रेसिपी आप ट्राई करेंगे ना अगर एक बार, तो डेफिनेटली आप इसे बार-बार खाना पसंद करेंगे। तो देखिए ये दोनों साइड से बहुत अच्छे से कुक हो गई है, टोस्ट हो गई है, कितनी क्रंची और क्रिस्पी से लग रही है दूसरे साइड से भी और फ्रंट साइड से भी, दोनों साइडों से बहुत अच्छे से ये क्रिस्पी हो गई। तो अब हम इसे निकाल लेते हैं।
और बहुत ज़्यादा हमने इसमें ऑयल भी नहीं यूज़ किया है, हेल्दी भी है और बहुत इंस्टेंटली बन के रेडी भी हो जाती है। तो हम दूसरा भी इसी तरह से बना लेते हैं। अगर आपके पास इस तरह से नॉन स्टिक पैन नहीं है तो आप सिंपल जो पैन आते हैं ना तवा, उस पर भी आप इसे बना सकते हैं। तो ब्राउन होने तक इस तरह से आप बना लीजिए। इस तरह आप घर पर ज़रूर इसे ट्राई कीजिए, बहुत ही टेस्टी और यमी लगेगी। तो दोस्तों मैंने तो अपने दिल की सुनी और वो मुझे किचन तक ले आया। जी हाँ, क्योंकि किचन के अंदर ही बहुत ही बढ़िया खाना, मज़ेदार और टेस्टी से फ्लेवर से भरी रेसिपीज़ बनती है, जिन्हें खाने के बाद हमें बहुत खुशी मिलती है। तो देर किस बात की है दोस्तों, आप भी जाएं किचन में और आज ही इस रेसिपी यानी कि पिज़्ज़ा बॉम्ब या आप इसे bread pizza भी कह सकते हैं, को आज ही ट्राई कीजिए, आज ही बनाइए, अपनों के साथ शेयर कीजिए, खुद भी खाइए, उन्हें भी खिलाइए और खुशी महसूस कीजिए। और इस फ्लेवर को आप ज़रूर टेस्ट करें, डेफिनेटली आपको बहुत पसंद आएगी। वीडियो पसंद आई है, ये रेसिपी पसंद आई है, ये आपको सिंपल और इजी तरीके का पिज़्ज़ा बॉम्ब या bread pizza जिसे हम कह सकते हैं पसंद आया तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर।